नमस्य वच्चों आज हम हिंदी विशय का अध्यन करेंगे आज हम पड़ेंगे पाट भारत आओ पड़े अभी पहले चित्र में देखो एक शिक्षी का विद्यार्थियों को पड़ा रही है क्या करी है पड़ा रही है अध्यन करी है दूसरा चित्र में देखो मा और बेटा दिखाई दे रहा है और वो क्या कर रहे है रसोई घर में खाना बरना रहे है तीसरे चित्र में देखो एक लड़का कसरत कर रहा है अभी हम इस पाट का वाचन करेंगे भारत समझदार लड़का था भारत समझदार लड़का था वह पाटशाला जाता था अपना पाट याद करता था वह पाजा बजाता था भारत घर का काम करता था माता का खहना मानता था सबका आदर करता था वह हर काम समय पर करता था समय पर उठता था समय पर कसरत करता था समय पर खाना खाता था अबी देखो यापर भारत समझदार लड़का था भारत कैसा लड़का था समझदार मतलब वो आसानी से हर चीज समझदार था वह पाठशाला जाता था पाठशाला का अर्थ होता है स्कूल वह कहा जाता था पाठशाला जाता था अपना पाठ याद करता था वह अपना पाठ मतलब जो पढ़ाईये जो अध्यायन करना है वो ध्यान से याद करता था, वह बाजा बजाता था, वह बाजा भी बजाता था, भारत घर का काम करता था, वो अपने माता जी को घर के काम में मदद करता था, अपने माता जी का हर कहना वो मानता था, वो क्या करता था, सब का आदर करता था, सब से अच्छे से बात करता था, हमें हमेशा बड़े लोगों की बात माननी चाहिए, बड़ों का कहना मानना चाहिए, हमसे जो भी उमर में बड़ा होंगा, उनकी हर एक बात हमें माननी चाहिए, जैसे भारत करता था, वो सबका अदर करता था, वो हर काम समय पर करता था, कौन को से काम करता था देखो, वो समय पर उठता था, समय पर कसरत करता था, समय पर खाना खाता था, यह सारे काम वो समय पर करता था वो कैसा था एक समझदार रडखा था तो यह सारे काम वो समय पर करता था अभी देखो यहाँ पर हम शुरूत लेखन करेंगे अब भ्यास देखो शुरूत लेखन भारत हम यहाँ पर भारत शब्द लिखेंगे भारत, भारत, पाट्शाला, पाट्शाला, माता, माता, आदर, आदर, समय, समय, कसरत, कसरत, धन्यवाद,